अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to my YouTube channel Good Food Kitchen. आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ chicken karahi की recipe. इसमें हम लेंगे एक किलो chicken, एक किलो टमाटर, हरी इसमें मिर्च लेंगे तीन और एक प्याज लेंगे कटी हुई। स्पाइसेस में जाएगा इसमें सुरख मिर्च एक टेबलस्पून, नमक एक टेबलस्पून, इसमें जाएगा सूखा धनिया डेढ़ टेबलस्पून, इसमें कुटी हुई लाल मिर्च जाएगी एक टेबलस्पून और इसमें जाएगा ज़ीरा एक टेबलस्पून साबुत। और हम यूज़ करेंगे इसमें तकरीबन डेढ़ से दो कप ऑयल। सबसे पहले हम अपनी कढ़ाई को रख लेंगे चूल्हे के ऊपर और इसे थोड़ा गर्म करेंगे। फिर इसमें हम ऐड करेंगे ऑयल। ऑयल को थोड़ा सा हम हीट होने देंगे। जब थोड़ा सा ऑयल गर्म हो जाए तो इसमें हम डालेंगे अपनी एक कटी हुई प्याज। याद रखिएगा कि प्याज को हम लोग ज़्यादा ब्राउन नहीं करेंगे इसमें, प्याज को हम इसमें हल्की ब्राउन ही रहने देंगे। ऑयल आपका गर्म है, अब इसे आप मिक्स करना शुरू करें और प्याज को हल्की सी ब्राउन कर लीजिए। एक चीज़ मैं आपको बताना भूल गई कि इसमें लहसुन अदरक का पेस्ट भी एक चम्मच जाएगा। आप पेस्ट डालना चाहें तो पेस्ट डाल लें। मैंने इसमें कटी हुई जो है लहसुन और अदरक कटी हुई डाली है इसमें। उसे मैंने चॉप कर लिया था, मैंने उसका पेस्ट नहीं बनाया था। प्याज को आप अच्छे से हिलाइए और हल्का सा ब्राउन कर लीजिए। इसके बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे लहसुन और अदरक चॉप की हुई। चॉप की हुई का जायका एक अलहदा से आता है। आप चाहें तो इसे आप पीस भी सकते हैं, इसे ग्राइंड भी कर सकते हैं। मैंने इसमें चॉप की हुई यूज़ की है। अब हम इसे ज़रा अच्छे से हिलाएंगे ताकि लहसुन और अदरक भी इसमें अच्छे से अपना रंग निकाल ले। फिर हम इसमें ऐड करेंगे chicken. chicken हम एक ही टाइम में सारा इसमें ऐड कर लेंगे। पहले इसे अच्छे से धोएंगे। ये chicken मेरे पास एक के जी और कुछ ग्राम ऊपर था। आप उस हिसाब से इसमें नमक ऐड कर लीजिएगा, जिस हिसाब से आप अपने खानों में नमक ऐड करते हैं, आपको चाहिए होता है। इसमें chicken ऐड करने के बाद में आप इसे अच्छे से भुनाई करेंगे। chicken की इतनी भुनाई करेंगे हम लोग कि chicken का कलर थोड़ा सा चेंज हो जाए। chicken की बुनाई करते हुए हम अपने चूल्हे की आंच को थोड़ा सा ज़्यादा कर लेंगे। थोड़ा सा ज़्यादा करेंगे तो इसके अच्छे से बुनाई होगी। chicken पहले अपना पानी छोड़ेगा। पानी छोड़ने के बाद में वो पानी ड्राई हो जाएगा और ऑयल रह जाएगा पीछे और chicken का कलर थोड़ा चेंज होके गोल्डन गोल्डन सा आ जाएगा। लाइट गोल्डन सा कलर चाहिए हमें, बहुत ज़्यादा गोल्डन भी नहीं करेंगे कि chicken बिल्कुल किनारों से सख्त हो जाए। अब हम इसमें ऐड करेंगे टमाटर।
एक किलो chicken है तो हम एक किलो के करीब टमाटर लेंगे। अगर आपको ग्रेवी ज़्यादा चाहिए, आपके अफराद थोड़े ज़्यादा हैं, ग्रेवी ज़्यादा खाते हैं तो आप इसमें एक किलो से एक दो टमाटर ऊपर भी कर सकते हैं। तीन सब्ज़ मिर्चें साथ में ही ऐड कर दीजिए और साथ में सारे स्पाइसेस जो मैंने आपको पहले बताए थे वो भी ऐड कर दें। स्पाइसेस, टमाटर, सब्ज़ मिर्च, ये सब कुछ ऐड करके अब हम इसे अच्छे से इसकी बुनाई करेंगे। याद रखिएगा कि इसकी बुनाई बहुत ही धीमी आंच पे नहीं करेंगे हम लोग, इसकी बुनाई थोड़ी सी तेज़ आंच के ऊपर होगी ताकि टमाटर भी अच्छे से गल जाएं और अपना जो वो पानी छोड़ेंगे उस पानी को भी अच्छे से हम ड्राई करेंगे। अब हम इस chicken की तब तक बुनाई करते रहेंगे तब तक टमाटर ना गल जाएं और जब तक ये अलहदा से ऑयल ना छोड़ दें। साबुत लाल मिर्च ऑप्शनल है, अगर आप डालना चाहें, स्पाइसेस आप ज़्यादा पसंद करते हैं तो आप इसमें तो आप इसमें साबुत लाल मिर्च को ऐड कर सकते हैं। ये एक अच्छा जायका देती है, जो लोग स्पाइसेस ज़्यादा पसंद करते हैं उन्हें ये बहुत मज़ा देगी। अब इसकी अच्छे से बनाई करने के बाद में जब ऑयल बिल्कुल सेपरेट हो जाए तो आप इसे थोड़ी देर के लिए रेस्ट दें, हल्की आंच कर दें इसकी। हल्की आंच करने के बाद में ऑयल और थोड़ा सा इसमें से निकल आएगा, मगर याद रखिएगा इसकी बुनाई अच्छे से कीजिएगा। शुरू में मैं आपको बताना भूल गई, इसमें आपने योगर्ट भी ऐड करनी है। एक कप एक कप आप इसमें फेंट के योगर्ट को भी ऐड कीजिएगा तो उससे बहुत अच्छी ग्रेवी बन जाएगी इसकी। योगर्ट को ऐड करने के बाद में हम लोग इसकी और अच्छे से बुनाई करेंगे और इसकी शक्ल कुछ इस तरह से निकल आएगी। ऑयल इसका अलहदा से हो जाएगा और अच्छा सा मसाला ग्रेवी बन के तैयार हो जाएगी। अगर आपको रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। शुक्रिया।